अधम स्माधियां मेत भूधं सैनं गटार इसमें आज हम मोतिलाल आलम चंद्र या मोतिलाल हीरवार साहित्यकार और तहसीलदार वो तहसीलदार भी है और बुद्ध की भासा धम लिपी को पढ़ाते हैं और सखाते हैं तो जो धम की सेवा कर रहे हैं उसके बारे में हम आज यहां चिक्रि कर रहे हैं दरसल जितने भी धम की सेवा करने वाले और धम की जो सेवक हैं उनका एक एक करके जो भी आपके काम के हैं, उन लोगों को हम यहां इंट्रड्यूच कराएंगे, उनके बारे में बताएंगे, उनके फॉन नमबर भी देंगे, उनका एड़ेस भी देंगे, ताकि आपको अगर कुछ सीखना है, तो उनसे सीधे आप फॉन करके सीख सकते हैं. और आपको अगर धम सेवक करनी है या धम सेवक बनना है तो आपको सिर्फ इतना करना है कि जो धमकी सामिकरी है जैसे मैं वीडियो धमकी बनाता हूँ तो आप इन वीडियो को अपनी आवाज में रिकॉर्ड कीजिए थोड़ा आगे बढ़ाईए कोई दिक्कत आती है तो लिखके पूछ लीजिए कि यह दिक्कत आ रही है यह कैसे होगी या यह जो धमकी वीडियो है या जो धमकी पोश्ट है इनको शेयर कीजिए इनको लोगों को गिफ्ट कीजिए या इनको सेव करके रख लीजिए जब आपको अपने बच्चों को सुनानी हो तो सुनाईए इसमें जो हम सिखा रहे हैं आज की समय कि पाली पढ़ो पाली पढ़ना सीखो वो बच्चों के लिए बहुत जरूरी है इससे बच्चे खेल खेल में पाली सीख जाएंगे बच्चों को चाहिए कि वो अपने वीडियो बना बना के डालें अपनी आवाज में गाएं और अपनी आवाज में सीखें इसको तो दमकी सेवा जैसे आप कर सकते हैं आपकी चाहाएं और बाकी आप जो सेवा लेना चाहें उसके लिए यह एपिसोड है मोतिलाल, आलम, चंदर, तैसिलदार, भोपाल, मध्यपरदेश में हैं साहिट तेकार हैं चार किताबे उनकी आचुकी है तीन किताबों का तरफ मैं आपको यहाँ फोटो दे रहा हूँ चौती किताब का मैं जिक्र करूँगा उसका नाम है सांची दानंग सांची दानंग, सांची बहुत बड़ा इस्तूप है मध्यपरदेश के अंदर और सांची के नाम से जाने जाता है वर्ड हैरिटेज है वहाँ आप जिरूर जाईए और वहाँ जाके देखिए कि हो कितना बड़ा इस्तूप है, कितना खूसवत है जो पत्थरों पे समाग असोक्डे जितनी भी भासा लिखवाई, लिपी लिखवाई उसको धम लिपी बोलते है यानि धम लिखवाया और धम लिखवाने के बाद उस लिपी का नाम धम लिपी पड़ा उसको गुद्ध की भासा की पहले लिपी भी बोल सकते हैं वो सारी के सारी बहुत सिंपल और बहुत अच्छे आप दस वीडियो में सीख सकते हैं पांच में सीख सकते हैं और आपकी जिग्यासा है तो आप मातर दो वीडियो में भी भासा को सीख सकते हैं मातर दो दिन के अंदर दो वीडियो में क्योंकि जो मोतिलाल जी हैं उन्हें बहुत सरल और सिंपल वीडियो बनाए हुए हैं एक वीडियो मैं यहां उनका टैच कर रहा हूँ जो आप देख सकते हैं बाकी उनके चैनल पर जाकर देख सकते हैं अगर आपको आपशकता हो तो आप उनसे सीधे कॉंटेट कर सकते हैं वो जो सिखाते हैं उसमें आपको कोई दिक्ता चाती है तो आप फॉन करके उनसे सीख सकते हैं जो सांची दानंग किताब है वो धमलिपी सिखाती है तो धमलिपी सीखने के लिए आप सांची दानंक किताब को उनसे phone number में मंगाईए या उसका address में यहाँ देता हूँ आप address से मंगा लीजिए तो आप धमलिपी सीखी और सिखाईए दरसल यह बहुत ज़्यादा interesting है क्योंकि आप जब भी यह हजारों पत्थर जो भिखरे हुए हैं जगे जगे या जिनके फोटो इंटरनेट पे हैं जब आप उसमें देखेंगे तो आपको ताज होगा कि वो कितनी सरल भासा में समरट असोक ने भगवान बुद्ध को लिखवाया है और अपने राज काज को लिखवाया है आप उस धम लिपी में अपना नाम भी लिख सकते हैं जैसे यहां मेरा नाम लिखा हुआ है टीम 22 का नाम लिखा हुआ है और जो यह लेखक हैं बोतिलाल आलम चंजी उनका भी लिखा हुआ है तो ये पूरा धमलिपी में बड़ा असान है धमलिपी का font भी आ गया है आप अपने mobile में और आप अपने computer में इसके font को चला सकते हैं धमलिपी का font के लिए आप चाहें तो तैसिलदार साब को font कर सकते हैं वो आपको whatsapp पे भेज देंगे या कोई ना कोई link आपको मिल जाएगा इससे आप अपनी जो पोस्ट हैं उनको धमलिपी में बना सकते हैं कुछ लोगों ने बनानी भी आरंब करती हैं इसके दार आप जो धमलिपी है उसको बैठे बैठे मजाक मजाक में खेल खेल में हसी हसी में सीख जाएंगे सिर्फ ऐसे करके कि सबसे पहले आप अपना नाम लिखें कुछ अलग से नहीं है के, खे, गे को किस तरह से पहले लिखते थे बस वो बदला हुआ है यानि के को कैसे लिखते थे, से को कैसे लिखते थे चे को कैसे, वो जो अक्षर है अक्षरों की जो shape है वो अलग है बाकी कुछ अलग नहीं है ऐसा नहीं है कि उनका जो मतब़े कुछ और है लिखा वो पाली में गया है पाली बहुत सरल भासा है और जो हिंदी है वही पाली है तो घमरानी की आपशकता है नहीं आप जो बोलते हैं चाहे गुजराती है चाहे मराठी है चाहे राइस्थानी है या मारवाडी है चाहे वो हिंदी है या पंजावी है यह सारी भासा हैं जितनी भी हैं यह सारी की सारी पाली हैं यह पाली भासा ही हम पहले बोलते थे तब उसका नाम पाली नहीं था तब मगदी था, असो की था, धम की भासा थी, असो की भासा थी, तो ये भासा कौशली भासा थी, भासा आते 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 आते, अभी कुछ समय पहले से इसका नाम हिंदी पढ़ा हुआ है, कोई अंतर नहीं है, इसमें आप बे खौफ हो के बिना डरे, ये सोचके हैं कि हम हिंद पढ़ रहे हैं इस धम लिपी को सीखें बहुत जादा इंट्रेस्टिंग है आप इनसे मिलिए ये धम सेवक हैं धम की सेवा करते हैं आप अगर इनकी क्लास लेना चाहें तो क्लास के लिए अगर 10, 20, 30, 40 इस्टुटेंटी खट हो जाते हैं तो वहां जा भी सकते हैं और वो धम लिपी की बर्ण माला से परिचे करवाएंगे धम लिपी समराट असोग के सासनकाल में इजाद की गई लिपी है समराट असोग के पूर्व भासाय तो थी लेकिन लेखन सरी विच्षित नहीं हुई थी लेखन का फुक्ता प्रमार हमें समराट असोग के काल से ही समराट थंब लिपी ही भारतिये भारत की सबसे प्राचीन पठनी लिपी है और धंब लिपी ही भारतिये मूल की समस्थ भासाओं की लिपियों की जननी भी है बर्तमान भासाओं की लिपियां तमाम लिपियां इसी लिपि से निकली हैं इसी धम्न लिपि से निकली हैं इसलिए मैं इस लिपी को मदर स्क्रिप्ट कहता हूँ, मा कहता हूँ, भारती लिपियों की मा है, जनिनी है आईए दोस्तों हम इस लिपी को पढ़ते हैं धम्न लिपी बढ़ माला आ, आ, ई, ई, उ, उ, ए, आई, ओ, आउ, अं, का, खा, गा, घा, इंगा चा, छा, जा, जा, या, ता, ठा, डा, धा, रा, ता, था, दा, धा, न, पा, फा, बा, भा, मा, या, रा, ला, वा, सा, हा, रा धंबलिपी में समराटस्टो के अभीलेकों में केबल सरोतावाला साथ अधिकांस का प्रयोग किया गया है सीटी वाला साथ और श्टकॉल वाल इशाय का प्रयोग ना के बराबर मिलता है अर्थ आर्थ सामूलता साथ प्रयोग होता था ये दोनों दालाप्यशा और मुर्धन्य साथ दोनों बाद में संसकारत किये गए हैं इसी प्रकार धंबलिपी में आठ स्वार हैं ये आई और रहू बाद में संसकारत की हुए हैं इसलिए सव़ारोपी संकिया आई और रौक मुलागार 10 हो जाती है अंग प्राकर्थिक पाली में इसे बैंजन में गिना जाता है जब कि हंदी या भारुपी वासा परिवाय में इसको अनुस्वर में गिना जाता है इसलिए अनुस्वार को भी मिला कर यहांपर 11 स्वार और एक निघ्रता मिला कर 11 अक्षर होते हैं इसलिए 11 खड़ी इस धमलिपी में हमने बनाई है यहांप 11 खड़ी यह मात्रा किस प्रकार लगाई जाएंगी मैंने यहांपर 11 सर्किल बनाए हुए सर्किल को आप एक लेटर से पैचान सकते हैं इससे आप ठा मान सकते हैं ये डॉट बीच मेर रख देने ठा हो जाएगा इसको सिर्फ हम मात्रा लगाने का तरीका पिस प्रकार है वह हम जानेंगे देखिए दोस्तों का नीचे का है पहले मात्रा पढ़ते हैं इस प्रकार ये मात्रा हैं में उपर लगाई है उ और बड़ों के मात्रा नीचे हैं अक्छर के और सेस मात्रा हैं अक्छर के उपर लगाई जाती है इस प्रकार हम अब एक बेंजन लेंगे बेंजन में मात्रा किस प्रकार लगाई जाएंगी देखी दोस्तों का का में उपर मात्रा लगाई गई है की की में उपर एक छोटी मात्रा बड़ी की में बड़ी की की मात्रा का छोटाओं की मात्रा कू का बड़ाओं की मात्रा कू का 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 क से सीख सकते हैं धंब लिपी के लिए सीखने के लिए इतनी सामक्री परियाप्थ है इस परकार का की जगे आप दूसरा पेंजिन भी लिख सकते हैं मात्रा चड़ाने का तरीका यह ही रहेगा केवल जो संब्राणसों के अभी लेकों में हमें एक चीज़ और देखने को मिलती है जो अक्षर नीचे गोलाए लिए खत्म होते हैं इस ता है टा भी है इस परकार और भी अक्षर है बाज नीचे गोलाए लिए खत्म हो रहा है वहाँ पर एल नुमा उ की मात्रा है या उ की मात्रा न लगाकर एक सीधा नीचे डंडी भी खीच सकते हैं जो उ की मात्रा या दो डंडी खीची तो बड़ों की मात्रा को प्रदशित करता है या आप एलनुमा भी मात्रा लगा सकते हैं जनरली समराट असुक्या भीलेखों में इस परकार मात्रा लगाई गई है इसलिए मैंने आपको परकार बताया है दोस्तों इसको आप बड़े आराम से सीख सकते हैं बहुती सहज बहुती सरल और बहुती बयग्यानेक लिपी है इस लिपी को सीखने के लिए आप मुश्किल Rainbow 10 से पंदर दन इसको बार बार प्रैक्वेटर्स करें इसको प्रैक्वेटर्स करने माद समय स्वार बंजन मात्रा चड़ाने का त हीका और ग्यारा कड़ी किस की प्रेफिस करिए स्वावा रूप से आप पांदर दन में लिपी लिखने लगेंगे धम लिपी से आप पूरी तरह से पर्चन हो जाएंगे बुद्थम सरनं गच्चामी धम्मं सरनं गच्चामी जंगं सरनं गच्चामी भूतं सरनं गच्चामी धम्मं सरनं गच्छामी जंगं सेनं, गच्छामी बूधं सेनं, गच्छामी रम्मं सेनं, गच्छामी संगं सेनं, गच्छामी भच्छामी पाना ती पाता विर्मनी सिख्खा पधंक स्माद गतंशर्णन गच्छामे धंवन्शर्णन गच्छामे संखंशर्णन गच्छामे धंवन्शर्णन गच्छामे धंवन्शर्णन गच्छामे संखंशर्णन गच्छामे धंवन्शर्णन गच्छामे धंवन्शर्णन गच्छामे धंवन्शर्णन गच्छामे धंवन्शर्णन गच्छामे